तो हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग स्वागत आप लोगों का मेरी इस नई वीडियो में और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं unschooler.ai के बारे में अब ये एक बहुत ही कमाल की website है आप लोगों को कभी न कभी ऐसी problem तो आई होगी कि आप लोगों को कुछ भी सीखना है फॉर एक्जांपल मेरी ज़्यादेतर audience के चीज़ के game hacking उनको सीखना होता है या फिर hacking सीखने होती है बट उनके पास कोई एक proper course नहीं है अब कोई game hacking का कहा course डालता बैठेगा बट unschooler.ai एक ऐसी website है जो की AI की help लेती है और आपके लिए बाहर डवलप करती है एक ऐसा कमाल का course जिस course को आप लोग complete करके अपने goals तक पहुँच सकते हो चाहे वो goal game hacking का हो या फिर hacking का हो या फिर cyber security ethical hacking कोई भी goal हो आपका आप लोग इसके course को complete करके वहां तक पहुच सकते हो आईए हम लोग देखते है यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे कि website मेने open कर रखी गूगल के उपर आपको search करना है unschooler और यहाँ पर हम लोग इसको click करते हैं सबसे पहली website है आप लोग देख पाऊगे तो यहाँ पर आप लोगों को मैं दो तीन चीज़े बता देना चाहरा हूँ इस website का use करने के लिए क्योंकि यह free website भी है और paid भी है अगर आप सोचोगे कि free में हमें क्या क्या मिलता है तो free में आप लोग सिफ एक course को यहाँ पर बना सकते हो और अगर आप इस website का paid subscription लेते हो तो आप एक से ज़्यादा course को भी बना सकते हो बट एक चीज़ याद रखना free website में जब आप लोग यूज करोगे तो आप से यह लोग Gmail account मागेंगे और एक Gmail account पे सिफ एक course ही अलाओ है अगर आपको और course बनाने है for example एक account पे आपने एक course बना लिया अब दूसरे account पे जा करके आप लोग दूसरा course भी बना सकते हो ठीक है तो यहाँ पर देख सकते हैं इनकी website खोलते ही यहाँ पर लिख क्या रहा है AI video course और यहाँ पर अगर मैं लिख दूँगा game hacking ठीक है यहाँ पर आप लोग देख पाऊगे मैंने लिख दिया है game hacking अब आप लोग जानते हो game hacking का कोई ऐसे proper course नहीं होता है क्योंकि game hacking को एक अच्छी चीज तो है नहीं यह तो गडबड़ चीज है तो इसका एक course नहीं होता है बड़ क्योंकि यह AI है और यह AI बहुत कमाल का है यह इधर के topic उठाएगा उधर के topic उठाएगा और सारे topic को merge करके आप लोगों के लिए एक proper course भी बना देगा और एक चीज याद रखना इसके साथ एक खास चीज और मिलती है आपको अगर आपकी किसमत अच्छी रही तो हो सकता है यह आपको video tutorials के माध्यम से भी सिखाने की कोशिश करें अभी हम लोग देख लेते हैं generate a course plan के उपर मैं click कर देता हूं यहां से ठीक है क्योंकि मेरा Gmail account यहां पर login है और देखते हैं कि game hacking के लिए किस type का course बनाता है बेसिकली यह किसी भी type के चीजों के लिए course बना सकता है तो आप लोगों को क्या लगता है कि इसमें ज्यादातर video tutorials होंगे नहीं ज्यादातर इसके अंदर होता है text tutorial मतलब यह आप लोगों को जो भी text लिखा होता है उसके माध्यम से बताएगा कि आपको क्या करना है क्या न और यहां आप देख सकते हैं इसने गेम हैकिंग का पूरत कमाल का कोर्स बनाग दिदिया बाई reverse engineering understanding house software और यह जो कोर्स होते हैं मैंने इनको काफी use भी किया बहुत ही in detail basic से advance तक कोर्स होते है जैसे इसने पहला topic लिया ना reverse engineering वाकई में गेम हैकिंग का जो बेस है जो start-up ही ह वो भी मतलब reverse engineering से ही है और assembly language दूसरी चीज़ भी इसने बिलकुल perfect बताई है memory manipulation जो कि हम लोग cheat engine game guardian से करते ही रहते हैं और debugging भी network protocol बाकी तो भाई कमाल का है यहां आप देख सकते है cheat engine के लिए भी एक इसने specific option दे रखा है यहां भी देख सकते हैं और इसने बहुत ही मतलब सही तरीके से कर दी है मुझे लग रहा था और यहां पर यहां पर यह जो create one course for free है इसके पर हम लोग click कर देंगे तो यह जो course है जिसका आपको यहां पर थोड़ा सा दिख रहा है intro type का मतलब सारे options आपको दिख गया है अब यह पूरा proper course बना देगा है ताकि आप और उन options को click करने बाद आप लोग उन options के बारे में study करना start कर सकते हैं यहां पर देख सकते हैं start learning का section आ चुक है हम लोग क्या करते है reverse engineering assembly language इन सब को छोड़ रहे हैं मैं आपको मतलब देख के बताता हूं कि क्या cheat engine के लिए जो यह topics बताएगा वो सही बताता है या गलत plus cheat engine क के लिए क्या यह जो भी मतलब YouTube की वीडियो की वीडियो करता है क्या वो वीडियो आपके लिए helpful है या फिर नहीं helpful है like मैंने यहाँ cheat engine के उपर click किया और देखते हैं कि क्या के चीज़ बताता है फिलहाल यहाँ आप देख सकते है video tutorial are available for premium and pro plans यहाँ पर यह चीज लिखके आ अलग के समझ के काम कर सकते हो ना तो आप लोग काफी कुछ सीख सकते हो प्लस एक चीज और मैं आपको बताना चाहाँ यहाँ पर इस वक्त यह लोग बोल रहे हैं कि वीडियो अवलेबल नहीं है बट जादर तर टाइम जब मैं यह उस करता हूं मैं कोई pro plan वाला बंदा न तो यह काफी अच्छी चीज है यहाँ देख सकते है step to do introduction तो चीट इंजन है और एकर मैं इसके उपर क्लिक कर देता हूं तो देखते हैं यहाँ पर कह रहा है ओकी यह हमारे ही चीट इंजन का एक मतलब पूरा का पूरा separate course ही create कर रहा है मैं देखो game hacking के सारे मतलब मैं किसी क about me है बट आप लोग इससे अच्छे अच्छे courses को भी create कर सकते हो like आप ethical hacking सीख सकते हो hacking सीख सकते हो reverse engineering सीख रहे हो और मतलब क्या ही नहीं सीख सकते से हर एक चीज आप लोग सीख सकते हो तो यहाँ पर देख सकते है course create कर रहा है बट यहाँ पर हम लोगों को नीचे थोड़ option दिख भी रहा है what is cheating and how does it work overview भी यहाँ पर दिया जा रहा है और भी काफी सारी चीज है यहाँ देख सकते overview of different features of cheating memory scanning memory editing मतलब काम कर रही है website ऐसा नहीं कि खराब है तुम लोग अगर net पर जाकर कि game hacking course धूंड होगे न कहें नहीं मिलेगा अगर इसने game hacking course बना दिया तो मैं literally यह कह सकता हूँ आप लोगों से कि यह काफी सारी चीजों के course बनाने के capable है AI इतना capable हो चुका है कि net से वो कुछ इधर से डूंडता है कुछ उदर से डूंडता है उनको merge करके आपके सामने लाके रख दिता है तो आप कितनी creative minded हो आपको किस type की चीजों के लिए course यह हर type की चीजों के लिए course आपके लिए बना सकता है आपको चाहे एक मतलब plumber बनना हो आपको चाहे भाई कोई बी चीज बनना हो कैसे बनोगे सबके लिए course यहां available है और यहां पर देख सकते हैं चैलेंजेज भी इसने मुझे दिये हैं यहां पर देख सकते हैं और start कहां से ओके स्टार्टिंग यहां introduction to cheat engine and its features वाकई में यहां तक काफी सही रहा नेक्स्ट स्टेप भी हम लोग को जाते हैं memory scanning and editing यह मतलब step by step लेकी चल रहा है बट काफी गजब का चल रहा है और I hope so कि आप लोग इस website को काफी ज्यादा enjoy करोगे अगर आप लोगों ने इस website को कोई course create किया तो प्लीज भाई comment में जाकर के एक बार thank you और दिल जरूर बना देना thank you और दिल इतना अगर आप लोग लिग दोगे तो मुझे समझ में आ जाएगा कि हाँ आप लोग वीडियो को इलास्तिक देखियो और इस website का आप लोगों ने कुछ सद उप्योग किया है I hope कि यह वीडियो पसंद आए होगी अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज चैनल को लाइक सब्सक्राइश जरू कर दियेगा तो हम लोग मिलते हैं अपने अगली कमाल की वीडियो में